कि असलाम लिए विवर कि अवीद है आज इस वीडियों में तेस्ट प्रोटेक्शन के बारे में डिस्कुशन करें लिए थ्री फेस फेस प्रोटेक्शन है इसको किसी भी सरक्ट में लगाने का मकसद यह है अगर किसी भी वज़ा से थ्री फेस में एक फेस एक फेस ड्राप हो जाता है या वल्टिज कम आ जाते हैं तो यह फेस प्रोटेक्शन फेस फेलियर क्रांट आउट नहीं करेगा और मॉटर को जलने से बचा लेगा इसके कनेक्शन करने का तरीका यह है कि मेगनेटिक कनेक्टर में तीन फेस लगाए जाते हैं उसके बाद यहीं से फेस का लूप लेकर इन तीनों पॉइंटों में फेस लगाए जाते हैं तीनों फेस इन तीनों पॉइंटों में लगाए जाते हैं उसके बाद यहीं से फेस का एक लूप निकाल कर 15 नंबर पॉइंट पर लगाया जाता है और 16 नंबर पॉइंट से फेस आउट करके मेगनेटिक कनेक्टर की 220 कोयल में लगाया जाता है इसके बाद मेगनेटिक कनेक्टर की कोयल को निट्रल देने हैं निट्रल देने के बाद इन तीनों पॉइंटों से फेस आउट करके थ्री फेस मोटर को दे देनी है क्रंट जब हम ब्रेकर आउन करते हैं तो इस फेस फेलियर में करंट आ जाता है अगर तो वोल्टिज हमारे पूरे हुए तो 16 नमबर पॉइंट से करंट आउट करके जो वायर हम ने मेगनेटिक कनेक्टर के 220 कोयल को दगाई है मेगनेटिक हमारा बैठेगा आन होगा हमारी मोटर चलना शुरू हो जाएगी उसके बाद किसी भी वज़ा से एक फेस ड्राप हो जाता है इन तीनों में से तो हमारा ये फेस फेलियर की रैड वाली लाइट आन हो जाएगी फेस ना होने की सूरत में और फेस फेलियर 16 नमबर पॉइंट से करंट आउट नहीं करेगा इससे हमारी मोटर जलने से बच जाएगी आप हालत में 15 नमबर और 18 नमबर पॉइंट आपस में मिले हुए हैं ये फेस फेलियर की वाइरिंग डैग्राम है इस तरह इसके कनेक्शन किये जाएंगे इस तरह थ्री फेस मोटर को फेस प्रोटेक्शन या फेस फेलियर लगाया जाता है मीटर की मदद से मीटर को कंट्री नूट्री पर रख कर हम इन पॉइंटों को चेक कर लेते हैं आप हालत में 15 और 18 आपस में मिले हुए हैं जब हम इसको सप्लाई देंगे थ्री फेस तो 15 और 16 पॉइंट आपस में मिल जाएंगे और 16 पॉइंट से करंट आउट होकर मगनेटिक कनेक्टर के 220 की कोयल को मिल जाएगा इस तरह इसके कनेक्शन किये जाते हैं किसी भी मोटर को जलने से बचाने के लिए फेस फेलियर का इस्तमाल किया जाता है ह्भी एस यॡ़ी यउनट जो पॉद्रेस होते हैं उन में सरकटे जाए थाके फेस ड्राप होने यह वॉल्टिच कम गाने की şekilde में फेस फेलियर यह फेस परोटेक्शन कुरांट आउट ना करे और सरक्ट आनना हो HVAC 3 पेस आनना हो